नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज हम लोग बात करेंगे राजकोषीय परिषद के बारे में। आखिर होती क्या है, अभी क्यों चर्चा में है, उस पर भी बात करेंगे। उधार में वृद्धि से उत्पन्न होने वाली चुनौतियाँ देखेंगे। बाजार विश्वास को बनाए रखते हुए उधार में वृद्धि कैसे हो सकती है उसे देख, देखेंगे। राजकोषीय परिषद के बारे में अच्छे से जानेंगे और राजकोषीय परिषद के कार्य क्या है उस पर भी बात करेंगे। और राजकोषीय परिषद के सामने चुनौतियाँ यानी कि समस्याएँ क्या क्या है उस पर भी बात करेंगे। एन.के. सिंह समिति क्या सिफारिश है इसकी उस पर भी बात करेंगे हम लोग। यानी कि लगभग सभी पक्षों पर हम लोग कोशिश करेंगे नज़र डालने की। हाल ही में पूर्व आरबीआई के गवर्नर डी सुब्बा राव द्वारा राजकोषीय परिषद की स्थापना की आवश्यकता के संबंध में विचार व्यक्त किए गए। वर्तमान समय में कोरोना महामारी के आर्थिक दुष्प्रभावों को देखते हुए भी इसकी चर्चा प्रासंगिक हो गई है। याद रखिए, अर्थव्यवस्था की हालत हमारी पहले से ही बुरी स्थिति में थी, लेकिन उसमें जितनी आप कह सकते हैं कि जितनी कमी थी वो आपकी कोरोना महामारी ने पूरी कर दी है। अब आप सोचिए कि एक समय हमारी सात दशमलव सात दशमलव चार, सात दशमलव पाँच हुआ करती थी, आज बात की जा रही है एक दशमलव पाँच से दो ढाई परसेंट तक विकास दर की बात की जा रही है, यानी कि गिरकर कितनी बुरी स्थिति में पहुँच चुकी है। सरकार चाहती है कि वह उधारी एवं व्यय को निम्नलिखित कारणों हेतु प्रतिबंधित करे: सुबेद परिवारों की सहायता हेतु, आर्थिक पुनर्बहाली हेतु। उधार में वृद्धि से उत्पन्न होने वाली चुनौतियाँ क्या क्या हैं आखिर? ऋण में वृद्धि से मध्यम अवधि की विकास संबंधी संभावनाओं के लिए खतरा उत्पन्न होगा। इंटर जनरेशनल इक्विटी की हानि उधार में वृद्धि होने से भावी पीढ़ी पर ब्याज का बोझ बढ़ जाता है और उधार लेने की उनकी क्षमता क्या होती है, कमी हो जाती है क्षमता में। सोवरेन रेटिंग में कमी आने से देश में विदेशी निवेश के मामले में मंदी आ सकती है। ये उसी तरह आप समझ सकते हैं कि आपको Bank कब कर्ज देती है आसानी से, जब आपकी आर्थिक स्थिति ठीक होती है, यानी कि आप उन्हें भरोसा रहता है कि आप पैसा चुका देंगे उनका। तो इसी इसी तरह इन रेट, रेटिंग एजेंसियों का काम होता है कि अगर इसने भारत की रेटिंग ठीक दी, अच्छी स्थिति बताई, तो विदेशी जो निवेश होगा तभी बढ़ेगा, बढ़ना मुश्किल रहता है। निकट अवधि में महँगाई की आशंका, सरकार की राजकोषीय गैर जिम्मेदारी के कारण बाजार विश्वास की हानि। बाजार विश्वास को बनाए रखते हुए उधार में कैसे हो सकते हैं? सरकार को कोविड नाइन्टीन के पश्चात राजकोषीय समेकन हेतु भरोसेमंद योजना के साथ सामने आना होगा जो बाजार के भरोसे को बनाए रखे। सरकार कुछ नए संस्थागत तंत्रों, उदाहरण के, उदाहरण के लिए राजकोषीय परिषद की स्थापना के संकेत दे सकती है ताकि राजकोषीय अनुशासन को लागू किया जा सके।
अब बार बार आप बात कर रहे हैं राजकोषीय परिषद के बारे में। पहली बार इसकी अनुशंसा तेरहवें वित्त आयोग द्वारा की गई थी, बाद में चौदहवें वित्त आयोग में इसे समर्थन प्राप्त हुआ और इसके बाद एफ आर बी एम यानी कि राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन समीक्षा समिति ने से इसे समर्थन प्राप्त हुआ था, जिसकी अध्यक्षता एन के सिंह द्वारा की गई थी। यहाँ आप लोगों ने एक शब्द सुना है वित्त आयोग, तो आपको बता दें वित्त आयोग इसके पहले अध्यक्ष थे आपके केसी नियोगी, ये आपका उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक चला। और याद रखिए वित्त आयोग का संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत इसका वर्णन किया गया है। संविधान में 280 आर्टिकल 280 के तहत वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है। और याद रखिए आपके जो तेरहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे वो थे विजय एल केलकर, 2010 से 2015 तक इसकी सिफारिशें चली। चौदहवां वित्त आयोग था जो डॉक्टर बेडू वेणुगोपाल रेड्डी थे और ये इसकी 2015 से 2020 तक है। और जो पंद्रहवा है जिनके अध्यक्ष है एन के सिंह, ये रहेगा 2020 से 2025 तक काम करेगा। ठीक है, याद रखना। राजकोषीय परिषद मूल रूप में एक स्थायी एजेंसी है जिसे सरकार की राजकोषीय योजना एवं आर्थिक स्थिरता संबंधी मापदंडों के संबंध में किए गए अनुमानों को का स्वतंत्र रूप से मूल्यांकन करने का जनादेश प्राप्त है। इसके पश्चात निष्कर्ष को पब्लिक डोमेन में डालना होगा। इसे इस प्रकार की खुली जांच सरकार के राज को राजकोषीय नैतिकता संबंधी सभी सही मार्ग अपनाने को प्रेरित करेगी और इसे किसी भी डिफॉल्ट के लिए जिम्मेदार भी ठहरा सकती है। यह सरकार के राजकोषीय रूप का स्वतंत्र और विशेषज्ञतापूर्ण मूल्यांकन करेगी, जिसमें संसद को की सूचित बहस में मदद भी मिलेगी। अगर राजकोषीय परिषद के कार्यों की बात करें तो बहुवर्षीय राजकोषीय कोषीय अनुमान और राजकोषीय स्थिरता विश्लेषण तैयार करेगी। केंद्र सरकार के राजकोषीय प्रदर्शन का स्वतंत्र मूल्यांकन करना और राजकोषीय नियमों का अनुपालन करना इसका काम है। वार्षिक वित्तीय विवरण की स्थिरता और सुनिश्चित करने हेतु राजकोषीय समिति में उपयुक्त परिवर्तन की सिफारिश करना इसका काम रहेगा। राजकोषीय आंकड़ों की गुणवत्ता में सुधार हेतु आवश्यक कदम भी उठा सकता है। सार्वजनिक रूप से जारी करने हेतु एक वार्षिक राजकोषीय रणनीति तैयार कर सकता है। राजकोषीय परिषद के सामने समस्याएं आखिर क्या क्या हैं, चुनौतियां इसके सामने क्या क्या देखी जा सकती हैं। राजकोष राजनीतिक इच्छा में कमी से गंभीर राजकोषीय गैर जिम्मेदारियां में वृद्धि होगी, यानी कि बढ़ोतरी देखी जा सकती है। 2003 में जब एफ आर एफ आर बी एम को कानून के दायरे में लाया गया, तब इस पर वित्तीय समस्याओं के उपाय के रूप में विचार किया गया था। एफ आर बी एम सरकार को पूर्व निर्धारित राजकोषीय लक्ष्यों के अनुरूप तथा इसके विफल रहने पर विचलन संबंधी कारणों की व्याख्या करने में मदद करता है। सरकार को अपनो, अपने राजकोषीय उद्देश्यों की विश्वसनीयता प्रदर्शित करने हेतु राजकोषीय नीति रणनीति विवरण को संसद में प्रस्तुत करना आवश्यक होता है। हालांकि राजकोषीय उद्देश्यों पर संसद में गहन चर्चा का अभाव है और पी एफ एस एस यानी कि राजकोषीय नीति रणनीति विवरण का प्रस्ताव अक्सर बगैर किसी सूचना के हो जाता है। इसके कार्यों से भ्रम की स्थिति उत्पन्न होना। राजकोषीय परिषद व्यापक आर्थिक पूर्वानुमान प्रदान करेगी, जिसे वित्त मंत्रालय द्वारा बजट हेतु उपयोग किए जाने की उम्मीद है, और यदि मंत्रालय उन अनुमानों से अलग जाने का निर्णय लेता है तो यह व्याख्या करनी आवश्यक होगी कि अलग जाने की जरूरत आखिर क्यों थी। इसके अलावा वित्त मंत्रालय को किसी अन्य अनुमान को उपयोग में लाने हेतु मजबूर करना इसकी जवाबदेहिता को कम करेगा। कार्यों का दोहराव। अब तक केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी कि C S O, C S O और आर बी आई यानी कि आपका केंद्रीय Bank दोनों विकास और अन्य बेहद आर्थिक चरों का पूर्वानुमान देते हैं, परंतु अब राजकोषीय परिषद के अनुमानों के बारे में सवाल उठाए जाएंगे। राजकोषीय परिषद निगरानी तंत्र के रूप में कार्य करेगी और सरकार को रचनात्मक लेखांकन के माध्यम से राजकोषीय नियमों के उल्लंघन से रोकेगी। हालांकि सरकारी खर्चों की लेखा परीक्षा और राजकोषीय निगरानी का काम करने के लिए कैग सी ए जी के रूप में के रूप में पहले से ही एक संस्थागत तंत्र है आपका। एन.के. सिंह समिति। जनवरी 2017 में एन.के. सिंह की अध्यक्षता में एक गठित एफ आर बी एम पैनल ने सरकार को अपनी रिपोर्ट सौंपी। इस रिपोर्ट को अप्रैल 2017 में सार्वजनिक किया गया और जिसमें निम्नलिखित सिफारिश की गई थी। इस समिति में कि निम्नलिखित सिफारिशें थी। क्या क्या थी? वित्तीय ढांचे के भीतर नीति निर्माताओं को लचीलापन प्रदान करने के उद्देश्य से पैनल ने सुझाव दिया कि वित्त वर्ष दो हज़ार अठारह बीस से दो हज़ार अठारह से दो हज़ार बीस तक राजकोषीय घाटा को तीन प्रतिशत तक पर स्थिर करने के लिए कर लिया जाए और वर्ष 2023 तक इसे घटाकर ढाई परसेंट यानी कि दो दशमलव पाँच परसेंट तक लाया जाए। राजस्व घाटा यानी कि राजस्व घाटा जी डी जी डी पी अनुपात में प्रति वर्ष जीरो दशमलव टू फाइव यानी कि जीरो जीरो दशमलव पच्चीस प्रतिशत अंकों तक की कमी की जाए एक और वर्ष 2023 में इसे जीरो दशमलव आठ प्रतिशत तक लाया जाए। पैनल ने एक राजकोषीय परिषद के गठन का सुझाव भी दिया जो एक स्वतंत्र निकाय होगी, किसी भी दे किसी भी दिए गए वर्ष के लिए सरकार की राजस्व घोषणाओं की निगरानी करेगी।
इसके अलावा राहतकारी अनुच्छेद का भी प्रावधान है, जो सरकार को राजकोषीय दिशा निर्देशों से एक वर्ष में अधिकतम जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत विचलन की अनुमति प्रदान करेगा। इस प्रावधान को राष्ट्रीय सुरक्षा के महत्व को ध्यान में रखते हुए रखा गया है, जैसे युद्ध की स्थिति, राष्ट्रीय स्तर की आपदाएं, कृषि को हानि जिससे कि कृषि उत्पादन और आय गंभीर रूप से प्रभावित हों। किंतु इन सिफारिशों से मुख्य आर्थिक सलाहकार परिषद, जो आर्थिक सलाहकार हैं आपके अरविंद सुब्रमण्यम ने एक नोट प्रस्तुत कर असहमति जताई है, क्योंकि उनका मानना है कि ये सिफारिशें नीति निर्माण के कार्यों को मुश्किल बना देती हैं। अतः नीति निर्माताओं को ध्यान राजकोषीय घाटे के बजाय प्राथमिक घाटे को कम करने का होना चाहिए। इसमें आगे की राय क्या हो सकती है? निर्धारित बजट की प्रस्तुति से एक सप्ताह पहले सीएजी को पाँच सप्ताह की अवधि हेतु तीन सदस्यीय समिति की नियुक्ति करनी चाहिए, जिसमें बजट की जांच के सीमित आदेश होने चाहिए। समिति सरकार के राजकोषीय रोक की जांच करते हुए एक सार्वजनिक रिपोर्ट देगी। कैग कार्यालय अपने संसाधनों के तहत समिति को सचिवीय और रसद सहायता प्रदान करेगी। वित्त मंत्रालय वित्त मंत्रालय, आरबीआई और सीएसओ और नीति आयोग प्रत्येक सचिवालय में सेवा देने हेतु एक अधिकारी की प्रतिनियुक्ति करेगी। अपने रिपोर्ट देने के उपरांत समिति समाप्त हो जाएगी। तो ये कहानी है आपकी राजकोषीय परिषद की।